Hello friends, welcome to my channel maths with Sakshi. So friends, हम कंटिन्यू करने वाले हैं हमारी Exercise-5.1। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देख लेते हैं। यहाँ पर है limit x tends to infinity three x minus one, four x minus two, x plus eight and x minus one. देखिए हम क्या करेंगे, हम ऊपर से इसमें से x कॉमन ले लेते हैं और इसमें से तो क्या आ गया common x square. Same denominator में से भी x x कॉमन ले लेंगे तो क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर। देखिए क्या होता है, जैसे यहाँ पर वन के पास x नहीं है तो x कहाँ चला जाएगा डिवाइड में, इसी तरह x कहाँ चला जाएगा डिवाइड में। एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल, वैल्यू रख देंगे तो आ गया है ट्वेल्व, तो लिमिट क्या आ गई है ट्वेल्व। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। तो ये हमें फंक्शन दिया गया है और हमें वन बाई टू पर लिमिट चेक करनी है कि एग्जिस्ट कर रही है या नहीं। तो पहले निकाल लेते हैं R H L right hand limit, तो आएगी one by two plus H. तो यहाँ पर क्या हो रहा है, वन बाई टू में कुछ ऐड हो रहा है तो वन बाई टू से बड़ा, तो एक्स की वैल्यू जो वन बाई टू से बड़ी है तो ये रही, यानी यहाँ फंक्शन क्या लगेगा x minus one. So x के प्लेस पर क्या लिखना पड़ेगा one by two plus h minus one, तो लिमिट हमारी आ गई है माइनस के वन बाई टू। अब क्या निकाल देंगे L H L. L H L में क्या होगा one by two minus zero, तो one by two minus h, यानी कि हाफ में से कुछ माइनस हो रहा है तो एक्स की वो वैल्यू जो वन बाई टू से छोटी है, यानी क्या है एक्स, तो one by two minus h, तो लिमिट आ गई है हमारी वन बाई टू। तो यहाँ पर हमारी R H L and L H L equal नहीं आई है तो हम कह सकते हैं limit does not exist. Question number seventh पर आ जाते हैं। इसमें हमारे पास यदि x is not equals to zero है तब फंक्शन की वैल्यू है वन, और जब जीरो है तो फंक्शन की वैल्यू में दी हुई है टू। तो देखिए राइट हैंड लिमिट निकालेंगे तो यहाँ पर वैल्यू आ रही है वन, और लेफ्ट हैंड लिमिट निकालेंगे तो यहाँ पर वैल्यू आ रही है वन, क्योंकि दोनों ही केस में फंक्शन की वैल्यू कितनी है वन। तो L H L and R H L equal आ गए हैं और लिमिट एग्जिस्ट कर गई और किसके इक्वल है वन के। क्वेश्चन नंबर एट्थ पर आ जाते हैं। यहाँ पे कहा है इस फॉर्मूले का यूज़ करके कि limit x tends to zero a x minus one upon x is equals to log a है। अगर ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करके हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, इस फंक्शन की वैल्यू निकालनी है। तो देखिए हमें लिमिट किसकी निकालनी है, two x minus one upon one plus x one by two minus one की। तो यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, हम यहाँ पर एक्सपेंशन लगाने वाले हैं वन प्लस एक्स की पावर एन का।
वन से वन कैंसिल हो गया है और हमारे पास आ गया x one by two minus के वन बाई एट एक्स। अब यहाँ पर देखिए हम लिमिट को क्या करते हैं, डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, तो two x minus one upon x एक साथ एंड लिमिट इस पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए हम जानते हैं किसकी वैल्यू देगा, लॉग ए। यहाँ पर ए के प्लेस पर क्या है, टू, तो इसको लिख सकते हैं लॉग टू। और यहाँ पर देखिए जब हम लिमिट पुट करेंगे तो ये तो आगे की सारी टर्म्स जीरो हो जाएंगी, यहाँ पर बचेगा one upon one by two, तो आंसर आ जाएगा टू लॉग टू। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ पर। इसमें हमें दिया गया है f x is equals to two जब एक्स इरेशनल है और वन जब एक्स रेशनल है। तो देखिए दो केस लेकर चलते हैं। फर्स्ट जब एक्स रेशनल नंबर है, अगर एक्स रेशनल नंबर है तो क्या आएगा एफ ए प्लस एच, तो यहाँ पर लिमिट वन भी आ सकती है और टू भी आ सकती है, डिपेंड किस पर करता है, ए प्लस एच पर। यदि ए प्लस एच रेशनल है तो वैल्यू आ जाएगी वन और इरेशनल है तो वैल्यू आ जाएगी टू, तो हम लिमिट को नहीं निकाल सकते, विच डज नॉट एग्जिस्ट. इसी तरह हम चाहे इरेशनल ले लें बट ये डिपेंड किस पर करता है, ए प्लस एच पर, तो हम कह सकते हैं limit does not exist. Question number tenth पर आ जाते हैं। इसमें हमें दिया गया है गिवन एग्जाम्पल, एक ऐसा एग्जाम्पल देना है x tends to f x का जी जो एग्जिस्ट तो करती है, जिसमें लिमिट एग्जिस्ट तो करती है इवन जबकि जो फंक्शन है वो x is equals to a पर डिफाइंड नहीं है। तो हमने एग्जाम्पल दिया f x is equals to x square minus a square upon x minus a. देखिए अगर आप यहाँ पर एक्स के प्लेस पर ए रखते हैं तो क्या हो जाएगा, ए माइनस ए जीरो हो जाएगा और वन अपॉन जीरो इन्फिनिटी। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, फंक्शन डिफाइन नहीं कर रहा है, लेकिन हम देखेंगे कि ये तब भी एग्जिस्ट करती है लिमिट यहाँ पर। तो x is equals to one पर चेक करते हैं, देखिए क्या आ जाएगा, one plus zero one plus h h turning to zero. तो हम इसको सॉल्व करेंगे, यहाँ पर वैल्यू रख देंगे, वन प्लस एच रखेंगे तो आ गया है वन प्लस ए। इसी तरह लेफ्ट हैंड लिमिट को सॉल्व करा है तो मिल गया वन प्लस ए, तो हम कह सकते हैं लिमिट क्या कर रही है, एग्जिस्ट कर रही है। इलेवेंथ पर आ जाते हैं। इसमें हमें दिया गया है कि f x is equals to x one and one x one और एक्स स्क्वायर, तो लिमिट चेक करनी है ज़ीरो पर, तो पहले निकाल देते हैं राइट हैंड लिमिट यानी एफ जीरो प्लस जीरो, तो एफ एच ये आ रही है हमारी, देखो ग्रेटर देन जीरो पर एक्स स्क्वायर यानी कि क्या आ जाएगी एच स्क्वायर। इसी तरह हम क्या निकाल देंगे एल एच एल जो आ गई हमारी ज़ीरो, तो दोनों एग्जिस्ट, दोनों इक्वल आ गए तो हम कह सकते हैं लिमिट क्या कर रही है, एग्जिस्ट कर रही है। ट्वेल्थ पर आ जाते हैं। ट्वेल्थ में कहा गया है कि प्रूव कीजिए limit of limit x tending to a F x is equals to f a के। तो हमने उठा लिया limit x tending to a f x, तो limit x tending to a ये हमारा एफ एक्स है। तो लिमिट डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है तो ये आ जाएगी एक्स एन, ऐसे हमने क्या कर दिया इसको डिस्ट्रीब्यूट। यहाँ पर अगर हम लिमिट पुट कर देंगे तो क्या आ जाएगा ए की पावर एन ए एन, और ये किसके इक्वल है एफ ए के। तो हम कह सकते हैं limit x tending to a f x किसके इक्वल आ गई है एफ ए के। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाते हैं। यहाँ पर वही कहानी है, वही जीरो और वन रैशनल इरेशनल वाली अभी हमने लास्ट क्वेश्चन में देखा था कि भाई ये किस पर डिपेंड करता है ए प्लस एच पर, तो limit does not exist. Question number fifteen पर आ जाते हैं। इसमें दिया गया है limit x tends to zero sine one upon x. तो पहले हमने क्या निकाल दिए आर एच एल, ये आ गए हमारे पास sine infinity, L H L पर वैल्यू आ गई है साइन माइनस इन्फिनिटी, इक्वल नहीं है तो कह देंगे limit does not exist. Question number sixteen पर आ जाते हैं। देखिए फर्स्ट और फोर्थ तो सेम क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन के। सेकंड पार्ट देख लेते हैं। Limit x tends to zero under root one plus x minus one upon x. यहाँ पर हम हमने एक्सपेंशन लगा दिया one plus x to the power n का, यहाँ पर माइनस वन आ गया है, वन से वन कैंसिल, तो आ गया है एक्स कॉमन ले लेंगे, एक्स से एक्स कैंसिल, तो आंसर आ जाएगा one by two. So friends इसी के साथ कंप्लीट हो जाती है हमारी Exercise-5.1। सो आप प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर कर दीजिए।